नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपका साथी Omsingh Chaudhary और आप देख रहे हैं anmol teacher. जैसा कि आपको ज्ञात है, सरकार के नवीनतम आदेशानुसार APAR और ACR यानी कि वार्षिक कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन अब सभी कर्मचारियों को Raj Kaj के माध्यम से ऑनलाइन फिल करना होगा। इससे पहले हम ये APAR staff window पर यानी कि शाला दर्पण की जो स्टाफ विंडो है उसके द्वारा फिल करते थे। आज के video में हम जानेंगे कि मोबाइल के माध्यम से ही हम हमारा APAR किस प्रकार से ऑनलाइन फिल करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम इस प्रकार का video लेकर आएँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। आइए शुरू करते हैं। APAR fill करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से गूगल क्रोम को ओपन करना होगा। जैसे ही आप गूगल क्रोम ओपन करते हैं, इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन होगी। यहाँ आपको गूगल के सर्च बार में लिखना होगा SSO RAJASTHAN। जैसे ही आप ये लिख के सर्च करते हो इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन होगी। आपको यहाँ क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको अपना SSO ID, यहाँ पासवर्ड और यहाँ ये कैप्चा फिल करके लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप ये लॉगिन करते हैं तो इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन होगी। आपको यहाँ एक ऐप मिलेगा Raj Kaj. अगर आपको ये नहीं मिलता है तो आप यहाँ अदर ऐप में जाकर इसको आप सर्च कर सकते हैं। आपको यहाँ Raj Kaj पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप Raj Kaj पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाती है। APAR online करने से पहले आपको अपनी प्रोफाइल अपडेट कर लेनी है। यहाँ देखिए ऊपर आपके नाम के पास में ये जो एरो का निशान दे रखा है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस पर एक ऑप्शन आ जाता है अपडेट का। यहाँ जैसे ही आप अपडेट पर क्लिक करते हैं तो आपकी प्रोफाइल आपके सामने ओपन हो जाती है। आपकी प्रोफाइल में अगर कोई भी यहाँ त्रुटि है तो आप यहाँ इस त्रुटि को ठीक करके ये कैप्चा आपको यहाँ फिल करने हैं और उसके बाद में यहाँ सेव कर देना है। साथियों, इस Raj Kaj के माध्यम से हम IPR प्रत्येक वर्ष फिल करते हैं तो आपकी जो प्रोफाइल है उसमें अधिक त्रुटि नहीं होगी। आपकी बेसिक पे को आप एक बार ज़रूर देख लें। प्रोफाइल अपडेट कर लेने के बाद में हमें यहाँ पर एम्प्लॉय कॉर्नर पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम एम्प्लॉय कॉर्नर पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाती है। इसमें कुछ ऑप्शन इस प्रकार के होंगे। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा PAR का। हमें यहाँ PAR पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम PAR पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाती है। यहाँ ऊपर आपका नाम और आपकी डिटेल्स यहाँ दिखाई देंगी। ये आपको स्टेटस सर्च करने का बॉक्स है, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। इसके नीचे आपको यहाँ इस पर क्लिक करना होगा, जो ये पॉइंट पॉइंट दे रखा है। यहाँ जैसे ही हम नाम के पास में इस पॉइंट पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से ये डार्क हो जाती है। अब हमें APR भरना है तो इसके लिए हमें क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही क्रिएट न्यू पर क्लिक करते हैं तो देखिए इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाती है। सबसे पहले आपकी यहाँ डिटेल्स आप चेक कर लें। अगर कोई भी डिटेल में त्रुटि है तो हमने जिस प्रकार से आपको प्रोफाइल अपडेट करने की जानकारी दी है तो आप वहाँ से इस प्रोफाइल को आप अपडेट कर लें। प्रोफाइल अपडेट करते ही यहाँ की त्रुटि अपने आप ठीक हो जाएगी, ये ऑटो जनरेट होती है। अब हमें सबसे पहले यहाँ होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। यहाँ जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो देखिए इस प्रकार से डिस्ट्रिक्ट वाली लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाती है। अब हमें यहाँ पर स्टार्ट डेट और यहाँ पर एंड डेट आपको यहाँ कैलेंडर से चूज करनी है। APR हमेशा पिछले वित्तीय वर्ष का भरना होता है। तो अब हमें यहाँ नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, इस डिस्ट्रिक्ट या डिवीजन लेवल अप्रीजल एप्लीकेबल। अगर आपके लिए लागू है तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। उसके बाद में हमें यहाँ पर रिपोर्टिंग अथॉरिटी, यहाँ पर रिव्यूइंग अथॉरिटी और यहाँ एक्सेप्टिंग अथॉरिटी को चूज करना होगा। इसके लिए गवर्नमेंट ने एक परिपत्र जारी किया हुआ है। देखिए, माध्यमिक शिक्षा निदेशक महोदय का ये परिपत्र है। इस परिपत्र के माध्यम से शिक्षा विभाग के सभी कार्मिक ये पता लगा सकते हैं कि उनका प्रतिवेदन अधिकारी कौन है, एक्सेप्टिंग ऑफिसर कौन है। देखिए इसमें ये लिस्ट दी हुई है। इस परिपत्र को हम हमारे Telegram चैनल पर इस वीडियो के साथ ही आपको उपलब्ध करवाएंगे। वहाँ से आप ये देख सकते हैं कि आपका रिपोर्टिंग ऑफिसर कौन है, यानी कि प्रतिवेदन अधिकारी कौन है, और आपका समीक्षक अधिकारी कौन है, और आपका एक्सेप्टिंग यानी स्वीकारकर्ता अधिकारी कौन है। मान लीजिए आप किसी ग्रामीण क्षेत्र के उच्च राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत हैं और आप अगर तृतीय श्रेणी के अध्यापक यानी कि लेवल फर्स्ट या लेवल सेकंड या प्रबोधक हैं तो आपका PEO यानी पदेन पंचायत प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी आपका प्रतिवेदक अधिकारी होगा और मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी आपका समीक्षक अधिकारी होगा और आपका एक्सेप्टिंग ऑफिसर जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय प्रारंभिक होगा। इस प्रकार से आप, आप अपनी अथॉरिटी चूज़ कर सकते हैं। देखिए किस प्रकार से आपको सर्च करना है। इसमें दिया हुआ है टाइप फोर और मोर चैप्टर्स, यानी कि आपको चार अक्षर शुरू के आपको टाइप करके सर्च करना होगा। देखिए आप जिस अधिकारी को आपको चूज़ करना है उसी के यहाँ इस सर्च बार में आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च बार में क्लिक करते हैं इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाती है। यहाँ पर आपको इस आल पर क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप ऑल पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का सर्च बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाता है। आप यहाँ दो तरीके से सर्च कर सकते हैं, पहले एम्प्लॉय के नेम के द्वारा और दूसरा एम्प्लॉय आईडी द्वारा। एम्प्लॉय आईडी द्वारा सर्च करना काफ़ी इजी होता है। देखिए, हम यहाँ एम्प्लॉय नेम से सर्च करते हैं। देखिए, हमने यहाँ पर पीओ का नाम लिखकर यहाँ सर्च किया है तो नीचे यहाँ पर हमारे पीओ की सारी डिटेल्स हमारे सामने ओपन हो गई हैं। हमें यहाँ इस बॉक्स में क्लिक करना होगा। जैसे ही हम यहाँ इस बॉक्स में क्लिक करते हैं तो इस प्रकार यहाँ आपको प्रोसेस्ड करना होगा। प्रोसेस्ड करने पर ये यहाँ पर सेलेक्ट हो जाते हैं। देखिए, यहाँ पर रिपोर्टिंग ऑफिसर पर हमारे पीओ सेलेक्ट हो गए हैं। इसी प्रकार से आपको रिव्यूइंग ऑफिसर और इसी प्रकार से आपको एक्सेप्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट करना होगा। हमने यहाँ तीनों ऑफिसरों को चूज़ कर लिया है। अब यहाँ पर आपको यस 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 पर क्लिक करना है। देखिए, यहाँ पर हमने यस यस पर क्लिक कर दिया है। अब ध्यान देने की बात यह है कि अगर आप मंत्रालय कर्मचारी हैं तो आपको आपका जो वित्तीय वर्ष है यानी कि 1 अप्रैल 2021 से और 31 मार्च 2022 तक आपका यहाँ पर ईयरली APR फील होगा। और अगर आप शैक्षणिक स्टाफ हैं तो आपका 1 जुलाई 2021 से और 30 जून 2022 तक का APR यहाँ पर आपको फील करना होगा। इस प्रकार ये सभी एंट्रियाँ फील करने के बाद हमें यहाँ से ये रिपोर्टिंग अधिकारी को अप्रूवल के लिए प्रेषित कर देना। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।